नमस्कार, मैं हूं Sanjay Sharma, आप देख रहे हैं 4PM news network. देश में दो मुद्दे बहुत ज्यादा हंगामा मचाए हुए हैं। पहला है उपराष्ट्रपति का अपमान। मैं समझ नहीं पा रहा कि ये इस तरह का अपमान कैसे हो गया, कितने आहत हो गए। उपराष्ट्रपति को उस समय अपमानित महसूस नहीं हुआ जब वो मोदी जी की तुलना गांधी जी से कर रहे थे। उपराष्ट्रपति ने खुद को उस समय अपमानित महसूस नहीं किया जब उन्होंने एक अच्छे भले संसद टीवी को बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया। उपराष्ट्रपति को उस समय अपमानित महसूस नहीं हुआ जब वो 10-10 कैमरे केवल उनके ऊपर फोकस हुआ करते थे, उनके जूतों पे, उनकी गाड़ी पर। उपराष्ट्रपति को उस समय में अपमानित महसूस नहीं हुआ जब वो राज्यपाल थे और एक के बाद एक बंगाल में जिस तरह के वो काम कर रहे थे उससे राजभवन की गर्मा तार तार हो रही थी। उपराष्ट्रपति को उस समय लज्जित नहीं हुआ जब भारतीय जनता पार्टी के नेता उन्हें जाट नेता, किसान नेता कह रहे हैं। देश में इतने किसानों की मौत हो गई एक आंदोलन में, लेकिन राज्यपाल रहते हुए वो खामोश थे। और अगर जाति की बात की जाए तो उन्हीं की जाति के एक गवर्नर सत्यपाल मलिक खुल के किसानों के पक्ष में बोल रहे थे। आज भारतीय जनता पार्टी उनकी जाति का मुद्दा जोर शोर से उठा रही है क्योंकि कांग्रेस और इंडिया गठबंधन ने एक ऐसी चाल चल दी है जो भाजपा को परेशान कर रही है, वो है दलित प्रधानमंत्री के रूप में खड़गे का नाम आगे बढ़ाना। अगर इंडिया गठबंधन इस नाम को और आगे बढ़ाता है, बात दूर तक लग जाती है, तो इसके क्या नतीजे होंगे और क्या वास्तव में उपराष्ट्रपति का अपमान हुआ है और क्या वाकई में ये मुद्दा इतना बड़ा होना चाहिए? मैं आज आपकी मुलाकात बहुत खास पत्रकार से करा रहा हूं जिन्होंने दर्जनों किताबें लिखी हैं, तमाम देश के बड़े बड़े टीवी चैनलों पे आप देखते रहते हैं, बहुत योग्य हैं, बहुत सारी जानकारी रखते हैं राजनीति की। मैं ले चलता हूं सीधा प्रोफेसर अभय दुबे जी के पास। अभय दुबे जी, उपराष्ट्रपति का अपमान पता नहीं हुआ या नहीं हुआ है, मुझे तो एक वाक्य याद आता है, मैंने तो बाकी वाक्य पढ़े हैं। अमेरिका में आप राष्ट्रपति के लिए कहीं पे भी उनकी कॉमेडी कर सकते हैं, कोई बुरा नहीं मानता, आप उनके मुंह पे उनकी कॉमेडी कर सकते हैं, बुरा नहीं मानते। और मैं दूसरा वाक्य मुझे याद आता है कि Akhilesh Yadav जब मुख्यमंत्री थे तो राजकमल प्रकाशन की एक किताब थी, पत्रकारों को बुलाया गया और उसका विमोचन किया गया। हमको किसी को पता नहीं था किताब किस चीज की है। वो जब किताब सामने आई तो उसमें मुख्यमंत्री के कार्टून थे और इतने तीखे तीखे कार्टून थे, शायद कोई भी नेता गुस्से में आ जाता, लेकिन अपने ऊपर बनाए हुए कार्टूनों का विमोचन खुद Akhilesh Yadav ने कहा। लखनऊ का एक बड़ा जनेश्वर मिश्रा पार्क बनाया गया है, उसमें Akhilesh Yadav का मन था, वो कहीं विदेश से देखकर आए थे कि फ्रीडम स्पीच एक जगह हो, माइक पे जाकर लोग जिसके बारे में जो कहना हो वो विरोध के स्वर कह सके। क्या एक छोटी सी बात किसी की कॉमेडी करना इतनी बड़ी बात हो गई कि उपराष्ट्रपति को लगा कि मैं आहत हो गया। इससे पहले वो आहत हुए थे जब उन्होंने मोदी जी के सामने 10 बार हाथ यूं यूं करके हाथ जोड़े थे। कितनी बातों से आहत हो जाते हैं। और क्या वाकई में जिस तरह का गरिमापूर्ण आचरण होना चाहिए, क्या उपराष्ट्रपति जी, सभापति जी खुद उस आचरण को रख पाए हैं? आपका क्या मत है?
श्री जगदीप धनखड़ से एक सवाल पूछना चाहूंगा और उनसे मैं अपेक्षा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि वो पिछले भारतीय जनता पार्टी के जो पिछले उपराष्ट्रपति थे स्वर्गीय भैरव सिंह शेखावत, जो राज्यसभा के उस लिहाज से सभापति भी हुए, उनका आचरण क्या था, जरा उसके ऊपर गौर करें। भैरव सिंह शेखावत तो संघ परिवार, हिंदुत्व की जो परंपरा थी उसी के नेता थे। जगदीप धनखड़ तो भारतीय जनता पार्टी के पारंपरिक रूप से उनकी कतारों से नहीं आए, वो तो अभी पिछले कुछ वर्षों में भाजपा में शामिल हुए। अच्छा, अब उनसे वो अपनी तुलना करें, तब वो पाएंगे कि दरअसल उपराष्ट्रपति के तौर पर किसी नेता का आचरण कैसा होना चाहिए और राज्यसभा के सभापति के तौर पर किसी नेता का आचरण कैसा होना चाहिए। हम सब उनसे उम्मीद करते हैं कि जब उन्हें उपराष्ट्रपति बनाया गया है तो उन्हें रोजमर्रा की जो राजनीति है उस राजनीति से थोड़ा अलग दिखना चाहिए, अलग आचरण करना चाहिए। जब राजस्थान के चुनाव की शुरुआत भी नहीं हुई थी उस वक्त तो राजस्थान के इतने दौरे कर रहे थे कि अशोक गहलोत को कहना पड़ा था कि आदरणीय राष्ट्रपति राजस्थान के इतने दौरे क्यों कर रहे हैं। उसके बाद उन्होंने राजस्थान के दौरे बंद किए। इसका सीधा सीधा मतलब था कि वो यहाँ आकर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में चुनावी पेशबंदियां कर रहे हैं। जब अशोक गहलोत ने टिप्पणी की तब उपराष्ट्रपति ने वहां जाना बंद किया। देखिए, इनका जो पूरा राजनीतिक कैरियर है भाजपा के अंदर का, आप जरा उसके ऊपर गौर कीजिए। उस पूरे कैरियर में इनकी छवि ऐसी उभरती है कि ये केंद्र में सत्तारूढ़ पार्टी और केंद्रीय सरकार के प्यादे हैं। जब पश्चिम बंगाल में ये राज्यपाल थे तो ये ममता बनर्जी के खिलाफ एक समांतर सत्ता का केंद्र उन्होंने राजभवन को बना दिया था। इनकी स्थिति ये थी कि कोई भी घटना होती थी तो वहां पर खुद मुआयना करना पहुंच जाते, जैसे इनके पास कार्यकारी अधिकार हो, एग्जीक्यूटिव पावर्स हो। सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि राज्यपालों के पास एग्जीक्यूटिव पावर्स नहीं होते। और लगातार ये ममता बनर्जी को उपदेश देते रहते थे और एक रनिंग बैटल दोनों के बीच में एक लगातार, जब तक ये राज्यपाल रहे वहां पर पूरी तरीके से जद्दोजहद जारी रही। उस जो उन्होंने भक्तिभाव से एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की तरह भारतीय जनता पार्टी की रणनीतियों को राजभवन में लागू करने का जो कारनामा अंजाम दिया, उसके पुरस्कार स्वरूप इनको उपराष्ट्रपति पद मिला। और जब से ये उपराष्ट्रपति हैं, ये देश की प्रत्येक संस्था के ऊपर विपरीत टिप्पणियां कर रहे हैं, चाहे वो न्यायपालिका हो या वो कोई संस्था हो। हर जगह वो कह रहे हैं कि जो चुनी हुई सरकार है वो सर्वोपरि है, जबकि लोकतंत्र में चुनी हुई सरकार सर्वोपरि नहीं होती है। लोकतंत्र शक्तियों के संतुलन के ऊपर चलता है।
अच्छा, एक तरफ वो चुनी हुई सरकार को इसलिए सर्वोपरि बता रहे हैं क्योंकि वो चुनी हुई है, और जजेस जो होते हैं वो नियुक्त होते हैं, वो भी सरकार द्वारा नियुक्त होते हैं। लेकिन विपक्ष भी तो चुनाव चुन के ही आया है संसद में, चाहे राज्यसभा में चुन के आया हो चाहे लोकसभा में चुन के, उसके चुनाव चुने हुए होने के कारण उसके जो अधिकार हैं उनकी वो कोई परवाह नहीं करते। सभापति के तौर पर इनको चाहिए कि विपक्षी सांसदों के हितों की सदन में रक्षा करें। वो सत्ता पक्ष के दबदबे और सत्ता पक्ष का जो आक्रामक रवैया है उसके चलते विपक्षी सांसदों के अधिकारों की रक्षा न करके सत्ता पक्ष के साथ जुड़कर उनको लगातार निलंबित करने में लगे हुए हैं। देखिए, विपक्ष ने इनके ऊपर केवल दो बार इनको थोड़ा आड़े हाथों लिया है। एक बार तब आड़े हाथों लिया जब इन्होंने प्रधानमंत्री का वो अत्यधिक अभिवादन किया, जिससे साफ लग रहा था कि प्रधानमंत्री की ये चापलूसी कर रहे हैं और ठकुर सुहाती कर रहे हैं प्रधानमंत्री की, तब किया। और अभी जब इनकी मिमिक्री की गई, जहां तक मिमिक्री का सवाल है, आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, Akhilesh Yadav तो बहुत लोकतांत्रिक नेता है, उनकी कितनी कड़ी से कड़ी आलोचना की जाए वो किसी से नाराज नहीं होते। इसलिए Akhilesh Yadav से आप जगदीप धनखड़ की तुलना तो कर नहीं सकते। इस मामले Akhilesh Yadav उम्र में उनसे जरूर कम है, राजनीति में कनिष्ठ है, लेकिन जहां तक लोकतांत्रिक स्वभाव का सवाल है, जगदीप धनखड़ से वो बहुत ज्यादा आगे है। मैं अच्छी तरीके से इस बात को समझता हूं। तो जगदीप धनखड़ साहब की स्थिति यह है कि उन्होंने उपराष्ट्रपति पद को मजाक की वस्तु बना दिया है। और सबसे पहले उन्होंने राज्यपाल पद को मजाक की वस्तु बनाया, उसके बाद उपराष्ट्रपति पद को मजाक की वस्तु बना दिया, और राज्यसभा के उपसभापति के पद को भी उन्होंने मजाक की वस्तु बना दिया है। जब वो लगातार इस तरह, जहां तक मिमिक्री का सवाल है, बड़े बड़े फिल्म स्टारों की मिमिक्री होती है, दिलीप कुमार से लेकर अमिताभ बच्चन की, सबकी मिमिक्री होती है। मिमिक्री उसी की होती है जो एक महत्वपूर्ण समाज में महत्वपूर्ण हो जाता है, जो महत्वपूर्ण नहीं है उसकी मिमिक्री तो होती नहीं। इनको अपनी मिमिक्री पे कितनी आपत्ति है, इसका मतलब है कहीं चोर की दाढ़ी में तिनका है। ये समझते हैं कि इनकी जो मिमिक्री की गई या जो उन्होंने प्रधानमंत्री का अतिशय अभिवादन किया जो उन्हें नहीं करना चाहिए था, उसके बाद जो उनकी आलोचना की गई, उसके सवाल पे इन्हें साफ तौर पे लग रहा है कि विपक्ष इन्हें जनता के बीच में सरकार के प्यादे के रूप में चित्रित कर रहा है, तो इसलिए इनको आपत्ति है। अगर ये एक मजबूत, प्रभावशाली, अपने पैरों पर खड़े हुए और ईमानदारी के रास्ते पर चलने वाले व्यक्ति होते तो उन्हें इस बात की कोई भी परवाह नहीं होती। आप बताइए, भैरव सिंह शेखावत की किसी ने मिमिक्री की? भैरव सिंह शेखावत के सभी पार्टियों में सभी लोगों के साथ में बहुत अच्छे संबंध थे। यहां तक उन्हें भाजपा के अंदर एक ऐसा व्यक्ति माना जाता था जिसका पॉलिटिकल नेटवर्क सबसे ज्यादा मजबूत है। धनखड़ साहब को चाहिए कि कम से कम और किसी से सीखें ना सीखें, कम से कम स्वर्गीय भैरव सिंह शेखावत की किताब के, राजनीति की किताब के कुछ पन्ने पढ़ें और उससे कुछ सीखें।
ठीक बात है। और जेपी नड्डा जी आज भाषण देते हुए नजर आ रहे थे कि ये पिछड़ी जाति का अपमान है, ये किसान नेता का अपमान है, ये जाट समुदाय का अपमान है। ये कहाँ से जुड़ गया बीच में आके?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की अदा ये है कि वैसे तो वो ये कहेंगे कि साहब चार जातियां हैं, महिला, युवा वगैरह वगैरह हैं, और फिर जैसे ही उनको किसी राजनीतिक विवाद में वो फंसते हैं और किसी जद्दोजहद में फंसते हैं, वैसे ही उनको जाति याद आ जाती है। प्रधानमंत्री को अपनी जाति याद आ जाती है, उपराष्ट्रपति को याद आ जाता है कि वो तो जाट परिवार से आए हैं, और नड्डा साहब किसी कह सकते हैं अरे वो तो हिमाचल प्रदेश के ब्राह्मण हैं। तो ये तो इनका, ये जब चाहते हैं तब जब चाहते हैं तो जाति का होने का फायदा उठाने लगते हैं, और जब चाहते हैं तो विपक्ष को जातिगत जनगणना के खिलाफ उपदेश देने लगते हैं। तो ये इन लोगों का एक प्रचलित हथकंडा है जिसका वो बार बार इस्तेमाल करते हैं, कई बार इस्तेमाल कर चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि लोग इससे कोई प्रभावित होते हैं। और जगदीप धनखड़ का व्यक्तित्व ऐसा है कि आप किसी भी साधारण व्यक्ति से पूछ लीजिए, वो आपको देख के ही बताएंगे कि इनको किस पद पे, कैसे व्यक्ति को किस पद पे बैठा दिया गया।
बिल्कुल सही बात है। अभय दुबे जी, दो नाम मैं आपके सामने बताता हूँ, दो गवर्नर रहे हैं, दोनों एक ही जाति के समुदाय से आते हैं, एक सतपाल मलिक और एक धनखड़ साहब। अगर आपको तुलना करनी पड़े इन दोनों में तो आप क्या इनमें दोनों में समानता देखते हैं और क्या असमानता देखते हैं?
जी देखिए, सतपाल मलिक भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा नियुक्त गवर्नर थे और उन्हें महत्वपूर्ण राज्यों में गवर्नर बनाया गया। लेकिन गवर्नर के तौर पे उन्होंने अपनी राजनीतिक स्वायत्तता कभी नहीं खोई। जब किसान आंदोलन हुआ तो लगातार वो किसान आंदोलन के पक्ष में बने रहे और उन्होंने कई बार कहा अगर मुझे हटाना चाहते हो हटा दीजिए, जो करना हो कर दीजिए, लेकिन मैं किसानों के पक्ष में बोलना बंद नहीं करूंगा। धनखड़ साहब उस वक्त क्या कर रहे थे? तब धनखड़ साहब को याद नहीं आ रहा था कि वो किसानों के नेता हैं। तब धनखड़ साहब को याद, वैसे किसानों के कभी नेता रहे नहीं है ये किसान, क्योंकि जाट समाज से आते हैं तो किसान परिवार से उनका कुछ संबंध होगा, जब जाहिर है परिवार में कोई ना कोई खेती करता होगा, लेकिन ये किसानों के कभी कोई नेता नहीं रहे। मैंने तो कम से कम नहीं सुना किसी किसान आंदोलन का नेतृत्व करते हुए। और दूसरे, तब इन्हें याद नहीं आया कि ये किसान नेता हैं, तब इन्हें याद नहीं आया कि ये खुद उसी जाट समाज के नेता हैं। वो जाट समाज, राजस्थान का जाट समाज, हरियाणा का जाट समाज, पश्चिमी uttar pradesh का जाट समाज और पंजाब का सिख जाट समाज, ये सारे के सारे उस आंदोलन के हरावल दस्ते थे, उस आंदोलन के आगे खड़े हुए थे। लेकिन जगदीप धनखड़ ने कभी उनके पक्ष में कोई भी आवाज नहीं उठाई। और सतपाल मलिक ने तो किसान आंदोलन का समर्थन करके एक तरह से देखा जाए तो वो राष्ट्रीय राजनीति के एक महत्वपूर्ण नाम बन गए।
जब तक उन्होंने राज्यपाल के तौर पर किसान आंदोलन का समर्थन नहीं किया था, तब तक वो राष्ट्रीय राजनीति में उतने नहीं जाने जाते थे। और जगदीप धनखड़ किसान आंदोलन की उपेक्षा करके, उसकी तरफ से उसको नजरअंदाज करके उपराष्ट्रपति बन गए और वहां भी उसी पार्टी और उसी नेता की सेवा में लगे हुए हैं जिसने उन्हें उपराष्ट्रपति बनाया। कम से कम उपराष्ट्रपति बनने के बाद तो उन्हें एक गरिमापूर्ण आचरण करना चाहिए था।
बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा विवाद इस समय चल रहा है कि जब से इंडिया गठबंधन ने खड़गे जी का नाम आगे बढ़ाया और खड़गे जी ने आज बयान भी दिया, जब धनखड़ जी के सवाल पे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर वो जाति की बात कर रहे हैं, जाति के अपमान की बात कर रहे हैं, तो मुझे तो लगातार अपमानित किया जा रहा है। मैं जिस जाति से आ रहा हूँ उस जाति के व्यक्ति को सवाल नहीं पूछने दिया जाता, उस व्यक्ति के सवाल का जवाब नहीं दिया जाता। तो जो खड़गे जी ने आज ये दलित पिछड़ा बनाम दलित का जो कार्ड खेला है, और दूसरा इंडिया गठबंधन में ममता बनर्जी ने जिस तरह खड़गे जी का नाम आगे बढ़ाया है प्रधानमंत्री पद के लिए, तो अभय जी अगर ये इंडिया गठबंधन से एक संकेत जाता है कि पहली बार देश को एक दलित प्रधानमंत्री देने को राजी हो गया है इंडिया गठबंधन, इसके राजनीति में और इसके चुनाव में क्या मतलब निकाले जा सकते हैं?
देखिए, मैं समझता हूं कि अगर इंडिया गठबंधन की तरफ से मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पर सामने लाया जाए तो ये एक तरह का मास्टर स्ट्रोक होगा। इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, किस हद तक पड़ेगा, जब ये मास्टर स्ट्रोक चलाया जाएगा। मास्टर स्ट्रोक की हिंदी ब्रह्मास्त्र है, मैं ये कहता हूं, ये एक तरह का ब्रह्मास्त्र है। जब ये ब्रह्मास्त्र चलाया जाएगा तब फिर दिखाई पड़ेगा कि इसका असर क्या है। इसका पहला असर तो uttar pradesh की राजनीति के ऊपर होगा। खड़गे जी uttar pradesh के नहीं है, वो कर्नाटक के हैं, हम सब जानते हैं, हिंदी हमारे और आपकी तरह से ही बोलते हैं। लेकिन uttar pradesh में जो mayawati हैं, अगर खड़गे को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाता है तो mayawati को 100 बार सोचना पड़ेगा कि वो विपक्ष के साथ खड़ी हो या ना खड़ी हो। देखिए, जब एक दलित को प्रधानमंत्री पद का पहली बार चेहरा बनाया जाएगा, भारत के इतिहास में पहली बार, और पूरा विपक्ष 28 दल और उसके साथ और भी दल उसके साथ जुड़ जाएंगे, उसके बाद देश की राजनीति में कहीं ना कहीं एक गुणात्मक परिवर्तन, एक क्वालिटेटिव चेंज हम लोगों को दिखाई पड़ सकता है। चुनाव कौन जीतता है कौन हारता है ये तो मई के महीने में तय होगा, लेकिन उसके पहले जो चर्निंग होगी, मैं बता रहा हूं, जो उथल पुथल मचेगी देश की राजनीति में, वो उसके बारे में अभी तक हम ठीक से सोच भी नहीं सकते कि वो किस स्तर की उथल पुथल होगी। मेरा मानना है कि बहुत बड़े पैमाने पर खड़गे के पक्ष में दलित वोटों का ध्रुवीकरण विपक्ष की तरफ हो सकता है। उसके लिए मुहिम चलानी पड़ेगी। खड़गे पूरे देश का दौरा करेंगे और बाकी सब उनके पीछे खड़े होंगे। उनको अब ये निर्भर इस बात पर करता है कि कितनी जल्दी इंडिया गठबंधन इस निर्णय पर पहुंचता है।
अभय जी, दो राज्य ऐसे हैं, गुजरात और uttar pradesh, जहां भारतीय जनता पार्टी कुछ महीने पहले तो बड़ा कंफर्ट महसूस कर रही थी कि दो बड़े राज्य हैं जहां पे तो हम निश्चित रूप से बड़े मार्जिन से जीत कर आएंगे। अगर खड़गे जी uttar pradesh के किसी लोकसभा से चुनाव लड़ते हैं, फूलपुर से या अंबेडकर नगर से जहां कुर्मी माहौल है, वहां से नीतीश कुमार चुनाव लड़ते हैं, Akhilesh Yadav पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का कार्ड खेलते हैं, ये गठबंधन अगर मजबूती के साथ मैदान में उतरता है तो uttar pradesh के क्या जो चुनाव परिणाम है, जो 70+ बीजेपी सोचती है, पिछली बार थोड़ा पीछे रह गई थी, क्या वही रहेगा या बीजेपी को कितना बड़ा डेंट पड़ जाएगा?
देखिए, आपने जो बातें कही हैं वो बातें मुझे ये कहने के लिए मजबूर करती हैं कि इंडिया गठबंधन को अपने पत्ते किस तरीके से खेलने चाहिए। देखिए, अगर खड़गे को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाता है, अगर वो राष्ट्रीय मंच पर खड़े होकर narendra modi को चुनौती देते हैं, देश की जनता से अपील करते हैं कि अब आपके सामने दो चेहरे हैं, आप किसको चुनेंगे, तो uttar pradesh की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन आ सकता है। मैं ही समझता हूं कि फिर mayawati को भी खड़गे का समर्थन करना होगा। अगर mayawati खड़गे का समर्थन नहीं करेंगी तब फिर उनके सामने बहुत सारे सवाल उठेंगे और उनका ही अपना जो जनाधार है वो उनसे सवाल पूछेगा। तो mayawati खड़गे का समर्थन करेंगी, अगर mayawati खड़गे का समर्थन करेंगी तो अखिलेश पहले से ही इंडिया गठबंधन में है, तब uttar pradesh में कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का गठजोड़ खड़ा होगा और ये गठजोड़ भारतीय जनता पार्टी को जबरदस्त चुनौती दे सकता है। मैं ये मानता हूं ये गठजोड़ भारतीय जनता पार्टी से 25 से 30 सीटें तो आराम से छीन सकता है और बढ़िया योजना पूर्वक चुनाव लड़े तो ये लोग ज्यादा सीटें भी भारतीय जनता पार्टी से छीन सकते हैं। केवल uttar pradesh में ही, केवल ये गठजोड़ अगर बन जाए तो केवल uttar pradesh से ही भारतीय जनता पार्टी को बहुमत से नीचे लाया जा सकता है।
मैं आपसे यही पूछना चाह रहा था
इसी तरीके से एक बात और मैं जोड़ दूं, दक्षिण भारत में अगर कर्नाटक में और तेलंगाना में ठीक से लड़ाई अगर हो जाए तो दक्षिण कर्नाटक, तेलंगाना और uttar pradesh, ये तीन प्रदेश मिलकर narendra modi को वहां पहुंचा देंगे जहां narendra modi को अपना बहुमत साबित करने के लिए बहुत ज्यादा सीटों की जरूरत पड़ेगी।
अभय जी, अगर ये कल्पना करी जाए कि सीटें 240 तक एनडीए ले आता है, क्या लगता है आपको 240 की सीटें आने पर मोदी जी के लिए आसान रहेगा प्रधानमंत्री बनना या परेशानी रहेगी?
नहीं, परेशानी हो जाएगी। 240 का मतलब ये हुआ कि 32 सीटें कम होंगी उनकी बहुमत से। न केवल 32 सीटें कम होंगी बल्कि कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी की 31 सीटें वो और 32 ये, यानी कम से कम 63 सीटें भारतीय जनता पार्टी कम कम जीतेगी। और जब मोदी के नेतृत्व में 63 सीटों का टोटा होगा भारतीय जनता पार्टी को, तो ये एक बहुत बड़ा फिगर है। उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी के भीतर से सवाल उठने शुरू होंगे मोदी के नेतृत्व पर, उनके वोट खींचने की क्षमताओं के ऊपर।
देखिए, और मैं तो ये मानता हूं कि अगर भाजपा के 63 सीटें कम होने के आसार बनते हैं किसी खास परिस्थिति में, तो फिर वो गिरावट वो 63 पे जाकर नहीं रुकेगी, फिर वो गिरावट और भी हो सकती है, क्योंकि जिस तरह जीत स्नोबॉल होती है उसी तरह डिफीट भी स्नोबॉल होती है, जिस तरह विक्ट्री स्नोबॉल होती है उस तरह डिफीट भी स्नोबॉल होती है। तो मैं ये मानता हूं कि 63 सीटें या 60 से ज्यादा सीटें कम होने का मतलब है मोदी को भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में लोगों के सवालों का जवाब देना होगा। वही होगा वो क्षण जो इस देश की राजनीति को पूरी तरीके से बदल देगा। अच्छा, फिर मोदी से हम लोग, मैं तो मानता हूं हर नेता बहुत लचीला होता है, ऊपर से भले ही वो कितना कड़ा होने का और 56 इंच सीना होने का दावा करते रहे, मोदी जी पूरी कोशिश करेंगे कि कहीं ना कहीं से बहुमत का जुगाड़ हो जाए, वो प्रधानमंत्री गद्दी पे बैठे रहे। फिर वो लोगों को बुला बुला के पूछेंगे कि भैया बताइए हम आपके लिए क्या करें। फिर अमित शाह जो है वो सब लोगों को, तरह तरह के लोगों को ढूंढेंगे। फिर बीआरएस से कहा जाएगा तेलंगाना उन्होंने जितनी सीटें जीती हैं आपका समर्थन मिल जाए। अकाली दल को भी पुचकारा जाएगा कि उस एक सीटें अगर अकाली दल जीतता है तो उसको भी पुचकारा जाएगा। फिर वाईएसआर कांग्रेस को पुचकारा जाएगा, फिर बीजू जनता दल को पुचकारा जाएगा, और अगर अन्ना द्रमुक ने कुछ सीटें जीतनी है तमिलनाडु में तो उसको पुचकारा जाएगा। ये सारी कोशिशें होंगी क्योंकि जो मौजूदा एनडीए है उसमें जो दल है वो तो कोई ज्यादा सीटें दे नहीं सकते। ये तो हो सकता है कि वो कुछ भाजपा के लिए अपनी बिरादरी के वोट जुगाड़ कर दें, फिर खुद ज्यादा सीटें जीतने की उनमें दम नहीं है। तो मेरा मानना है कि उसके बाद भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़े राजनीतिक संकट में फंसेगी। मोदी जी के नेतृत्व पे एक सवालिया निशान होगा। उनके वोट खींचने की क्षमता जैसे ही कम होगी वैसे ही भाजपा में वो तमाम नेता जिन्होंने मोदी जी के वर्चस्व के कारण अपनी महत्वाकांक्षाओं पर लगाम लगा रखी है, वो महत्वाकांक्षाएं खुलकर खेलने लगेंगी।
अभी जी एक बात और सामने आती है, <clears throat> 3 राज्यों के चुनाव के बाद जब अमित शाह और पूरी पार्टी, जेपी नड्डा, सब लोग कह रहे थे कि ये सिर्फ और सिर्फ मोदी जी का जादू है, उस समय एक ताकतवर संगठन मंत्री ओम माथुर योगी जी के संग बड़े खिलखिलाते हुए फोटो में ट्वीट कर रहे थे कि यह सामूहिक प्रयास है, और उस फोटो ने भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति को बहुत तहलका मचाया कि मोदी की जगह पहली बार ओम माथुर और योगी एक मंच पर दिखाई दिए।
जी।
उसके बाद जो Yogi adityanath और दिल्ली के रिश्तों को लेकर जो बात चलती है कि मोदी के बाद योगी, इन नारों ने अमित शाह जी को थोड़ा विचलित किया है, दोनों के बीच में मनमुटाव की बातें सामने आती हैं। क्या यह यूपी भाजपा में ये सारी बातें असर डालेंगी या फिर राम मंदिर का मुद्दा इतना बड़ा होगा कि ये सारी बातें छोटी पड़ जाएंगी?
नहीं, मैं आपने जो पहली बात कही मैं उसको ज्यादा, उसमें ज्यादा दम देखता हूँ। ये राम मंदिर वाले मुद्दे की मैं नहीं मानता हूँ राम मंदिर वाला मुद्दा। देखिए, राजनीति जो होती है वो अंतर्विरोधों को <clears throat> जैसे ही अंतर्विरोध प्रबल होते हैं राजनीति का ग्राफ उधर झुक जाता है हमेशा। जब अंतर्विरोध प्रबल नहीं होते हैं उसके बाद इस तरह के मुद्दे जो हैं वो एक तरह का आवरण डाल देते हैं पूरे विरोधों के ऊपर, टकराव के ऊपर, आपसी जद्दोजहद के ऊपर। मैं ये मानता हूं कि जिस दिन मोदी की वोट खींचने की ताकत पर सवालिया निशान लगेगा, उस दिन Yogi adityanath की हैसियत भी एक दूसरे तरह के दूसरे रूप में निकलकर सामने आएगी। अभी Yogi adityanath भी स्पष्ट रूप से अपनी बात नहीं कर रहे हैं, उनकी तरफ से भी कोई स्पष्ट दावेदारी नहीं है, जो कुछ है वो कयासों के दौर में है। लेकिन जब उन्हें लगेगा कि अब ये दावा करने का समय आ गया है, उस वक्त Yogi adityanath हैं और भी कई नेता हैं जिनके अभी हम लोग नाम न लें तो बेहतर है, हम लोग बाद में उनके नाम लेंगे। तो मेरा मानना यह है कि वो सब लोग अपनी दावेदारियां करेंगे, क्योंकि गठजोड़ सरकार का नेतृत्व और नेता ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। narendra modi गठजोड़ सरकार का नेतृत्व करने के लिए बहुत फिट नेता नहीं है। इनका जो तौर तरीका और रवैया है उससे गठजोड़ सरकार में जिस तरह का लचीला और उस तरह का बंदा चाहिए वो ही नहीं है। दूसरे नेता और जहां तक के दूसरे क्षेत्रीय दलों को भी लगेगा कि अगर राजनाथ सिंह की प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बने भाजपा की तरफ से तो वो ज्यादा उनके लिए माकूल हो सकते हैं। मतलब इस तरह कई लोग हो सकते हैं इस तरह।
अभी जी, ये जो इस तरह की तानाशाही वाली बातें होती हैं अभी कि 143 44 सांसदों को बाहर निकाल दो, सस्पेंड कर दो, किसी भी डेमोक्रेसी की बात को तवज्जो मत दो, मान ना दो, इसका देश के आम जनमानस पर क्या प्रभाव पड़ता होगा? क्योंकि आपने बहुत समाजशास्त्र का भी बड़ा अध्ययन किया है और समाज में जो पड़ रहे प्रभाव उनका राजनीति का अध्ययन किया है आपने, ऐसी सारी बातों को एक आम जनमानस किस रूप में लेता होगा?
देखिए, जब अति हो जाती है किसी चीज की, तब वास्तव में लोग भले ही मुंह से ना कहें कि लोगों के पास, सबके पास मंच नहीं होता कहने के लिए, आम लोगों के पास क्या मंच है, वो आपस में बातचीत करके रह जाते हैं। उसके बाद में फिर लोगों के मन में आता है कि ये बात जो है वो जम नहीं रही है भाई, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको ध्यान होगा जब 2002 में गुजरात के अंदर मुसलमान विरोधी हिंसा हो रही थी और दिन रात टीवी के ऊपर छवियां आ रही थी, लोग तलवार लेकर दौड़ रहे हैं, आगे लग रही हैं, मुसलमान लोग आंखों में आंसू भर के लगे हुए। तो मैंने देखा है कि मेरे घर में एक जो बहुत भाजपा समर्थक हमारे रिश्तेदार थे, वो भी टीवी देख, 2-3 दिन उन्होंने बैठ के टीवी देखा, मेहमान के तौर पे आए थे, तो खुद ही कहने लगे ये तो यार बहुत गलत हो रहा है। वही परिणाम हुआ 2004 में जब लोकसभा चुनाव हुआ तो CSDS के सर्वे ने बताया कि जो भाजपा थोड़े से वोटों से पीछे रह गई, उसके अंदर गुजरात की उन घटनाओं की एक महत्वपूर्ण निर्णायक भूमिका थी। ऐसे लोगों ने जो कि भाजपा समर्थक तो थे लेकिन वो कट्टरपंथी नहीं थे। भाजपा समर्थक होने का मतलब नहीं है कि हर आदमी कट्टरपंथी है या मुसलमानों का खून पी जाना चाहता है, ऐसा थोड़ी ना। भाजपा को सभी वोट देने वाले ऐसे थोड़ी ना होते। तो उनमें से बहुत से लोग या तो चुपचाप घर पर बैठ जाते हैं या वो भाजपा के खिलाफ वोट कर देते हैं। और देश में जो जिस तरह की चुनाव प्रणाली है उसमें थोड़े वोटों के इधर उधर हो जाना ही एक बहुत बड़ी घटना को जन्म दे देता है, जो कि 2004 में घटित हुई थी।
बिल्कुल ठीक है। अभय जी, आखिरी सवाल, विपक्ष अब इस निलंबन को, इन बातों को किस रूप में जनता के सामने ले जा सकता है और ले जाना चाहिए?
विपक्ष ने तो पहले ही कार्यक्रम बना लिया है, सारे देश में प्रदर्शन होंगे, इस बात को जनता के पास ले जाया जाएगा। आखिरकार जिन लोगों को संसद से निकाला गया है वो भी जनप्रतिनिधि है, केवल भारतीय जनता पार्टी ही जनप्रतिनिधि नहीं है, वो लोग भी जनप्रतिनिधि हैं, उन लोगों के भी समर्थन का एक दायरा है, वो भी विभिन्न समुदायों के सदस्य हैं, उनकी नुमाइंदगी करते हैं, उनको भी कहीं ना कहीं से बल प्राप्त होता है। तो सारे देश में प्रदर्शन होंगे, इस बात को एक सार्वजनिक जीवन में एक महत्वपूर्ण मुद्दा बनाया जाएगा। और इस चीज ने एक बार फिर विपक्ष के सामने ये टास्क पेश किया है, ये कार्यभार पेश किया है कि उनको एकता करनी है। अगर वो एकता नहीं करेंगे तो 2024 से लेकर 29 तक का समय संसद भवन की सीढ़ियों पर बैठकर नारे लगाते हुए गुजर जाएगा, तुम संसद भवन में तो नहीं घुसने दिया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया अभय जी, आपने देश की राजनीति का चित्रण किया, बहुत बहुत आभार। ये थे प्रोफेसर अभय दुबे जी, इन्होंने सारी बातों का, देश की राजनीति का विस्तार से चित्रण किया। मुझको यकीन है ये परिचर्चा आपको पसंद आई होगी। अपनी राय से अवगत कराइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ज्वाइन कीजिएगा। हमारे राज्यों के चैनल है 4PM UP, Bihar, Gujarat, Maharashtra, Karnataka, Madhya Pradesh, Rajasthan और अब 4PM Bollywood भी, इसे भी सब्सक्राइब करिएगा। शुक्रिया, thank you.